दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Canara Robeco small cap fund के बारे में। तो आज से छः महीने पहले जब हमने इस फंड का रिव्यू किया था तो ये फंड काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा था। तो आज हम देखेंगे क्या ये फंड अपनी परफॉर्मेंस जो है उसको मेंटेन कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। इस चीज़ को हम डिटेल में देखेंगे, इसकी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी यहाँ पर क्या रहती है, क्या सेक्टर एलोकेशन और कंपनी एलोकेशन चल रही है और इंपॉर्टेंटली क्या ये फंड अभी भी अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट कर पा रहा है या नहीं। तो आइए दोस्तों चलते हैं और देख लेते हैं ये वीडियो।
दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था ये एक स्मॉल कैप फंड है, यानी कि टॉप 250 कंपनीज के अलावा जितनी कंपनीज हैं उसमें ये मेजर अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहा है। बेंचमार्क इंडेक्स की बात करें तो निफ्टी स्मॉल कैप 250 TRI इसका बेंचमार्क इंडेक्स है और टोटल इसके पोर्टफोलियो में इस वक्त 74 कंपनीज मौजूद हैं। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इसके लॉन्च डेट की तो जनवरी 2019 में ये फंड लॉन्च हुआ था। वहीं दोस्तों अगर हम बात करते हैं इसके फंड मैनेजर की तो ये काफ़ी अच्छी बात इस फंड के साथ है कि ये फंड जो है वो सेम फंड मैनेजर हैंडल कर रहे हैं काफ़ी लंबे टाइम से। श्री दत्ता जी ये फंड को हैंडल कर रहे हैं और ये फंड मैनेजर इसके दूसरे एक और successful fund Canara Robeco blue chip fund को भी यही फंड मैनेजर हैंडल करते हैं। तो ये एक काफ़ी अच्छी बात इन फंड के लिए हो जाती है। वहीं दोस्तों बात करें अगर इसके फंड साइज की तो फंड साइज भी अभी इस फंड का काफ़ी कम चल रहा है, 4000 करोड़ के आसपास इसका फंड साइज इस वक्त चल रहा है। तो फंड साइज के मामले में भी अभी काफ़ी कम इसका फंड साइज यहाँ पर देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम बात करें दोस्तों इसकी मार्केट कैप एलोकेशन पे तो सिंस ये फंड एक स्मॉल कैप फंड है तो सबसे ज़्यादा पैसा ये स्मॉल कैप कंपनीज में ही लगाकर चल रहा है, 65% पैसा। मिड कैप कंपनीज में लगभग 22% के आसपास पैसा है और लार्ज कैप कंपनीज में 8% के आसपास ये फंड इस वक्त पैसा लगाकर चल रहा है। तो ये फंड थोड़ा यहाँ पर अपना जो रिस्क है उसको कम करके चलने की कोशिश कर रहा है। लार्ज कैप कंपनीज में 8% पैसा लगाकर, वहीं मिड कैप कंपनीज में भी 21% पैसा। ऐसा नहीं है कि 80% पैसा इसने स्मॉल कैप में ही लगा रखा है। तो काफी बैलेंस करके ये फंड अपना पोर्टफोलियो यहाँ पर चलते हुए नजर आ रहा है। उसी तरह दोस्तों अगर हम इसकी एक्सपेंस रेशो देखते हैं तो एक्सपेंस रेशो भी इसकी कैटेगरी एवरेज से काफी कम है, सिर्फ 0.39% की एक्सपेंस रेशो है। तो एक्सपेंस रेशो भी इसकी काफी रीजनेबल यहाँ पर नजर आती है। तो asset under management, fund manager की बात करें या फिर एक्सपेंस रेशो की बात करें, ये तीन चार चीजों में ही ये फंड अभी तक अच्छा नजर आता है। उसी तरह दोस्तों अगर हम इसकी रिस्क रेशोज पे बात करते हैं तो उस रिस्क रेशोज में सबसे पहले अगर हम स्टैंडर्ड डेविएशन पे बात करें तो स्टैंडर्ड डेविएशन किसी भी फंड का ये बताता है कि एक फंड कितना ज्यादा वॉलेटाइल है रिटर्न्स देने के मामले में, तो वहां पर थोड़ा सा ये फंड अपनी कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा स्टैंडर्ड डेविएशन मेंटेन कर रहा है, यानी कि थोड़ी सी ज़्यादा यहाँ पर ये वॉलेटाइल फंड हो सकता है। वहीं दोस्तों शार्प रेशो की बात की जाए तो शार्प रेशो किसी भी फंड का ये बता रहा है कि एक फंड कितना बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न देता है। तो शार्प रेशो जितनी ज़्यादा होती है उतनी एक फंड की बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स दिखती हैं। तो शार्प रेशो के मामले में काफ़ी अच्छा ये फंड है। वहीं टर्नओवर रेशो किसी भी फंड की दोस्तों ये बताती है कि एक फंड कितना ज़्यादा अपने पोर्टफोलियो में चेंजेस करता है, यानी कि एक बार एक फंड कंपनी को पोर्टफोलियो में ऐड करके कितने लॉन्ग टर्म के लिए उसको अपने पोर्टफोलियो में जगह देता है। तो यहाँ पर टर्नओवर रेशो इसकी सिर्फ सेवन परसेंट है, यानी कि चेंजेस ये अपने पोर्टफोलियो में नहीं कर रहा है। जो कंपनीज को ये पोर्टफोलियो में एक बार ही ऐड कर रहा है उसको लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में जगह देते हुए ये फंड नजर आ रहा है और ये काफी पॉजिटिव बात है किसी भी फंड के लिए। वहीं टॉप फाइव सेक्टर्स देखते हैं तो सेक्टर्स में अगर हम देखेंगे सर्विस और फाइनेंशियल सेक्टर में इसने सबसे ज़्यादा पैसा लगाया हुआ है, कैपिटल गुड्स, मटेरियल और केमिकल सेक्टर में भी पैसा लगाया हुआ है। तो देखिए अभी इस वक्त हो क्या रहा है कि ग्लोबली रिसेशन की बातें चल रही हैं और ऐसे में वो सेक्टर्स जो बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हैं यूएस, यूरोप, इन कंट्रीज में मेजर प्रॉफिट्स के लिए, उन सेक्टर्स में अच्छी रिटर्न्स आना थोड़ा सा आने वाले एक साल में मुश्किल है, जैसे कि आईटी सेक्टर हो गया, केमिकल सेक्टर हो गया, फार्मा सेक्टर। लेकिन ये फंड के साथ अच्छी बात क्या है, मेजरली जो आप सेक्टर्स देखेंगे ये इंडिया फोकस्ड सेक्टर हैं, चाहे कैपिटल गुड्स की बात करें, मटेरियल्स की बात करें, फाइनेंशियल्स की बात करें, तो ये एक काफ़ी पॉजिटिव बात मुझे इस फंड की यहाँ पर नजर आती है, जो हमने यहाँ पर इस फंड पे पहले भी डिस्कशन किया था। वहीं दोस्तों अगर कंपनीज पे यहाँ पर बात करते हैं तो कंपनीज अगर आप यहाँ पर देखेंगे काफी अलग-अलग डिफरेंट कंपनीज यहाँ पर आपको दिख जाती हैं। सिटी यूनियन बैंक यहाँ पर आपके पास है, वीआईपी इंडस्ट्रीज, तो अलग-अलग सेक्टर्स की कंपनीज का मिक्सचर यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। कैपिटल गुड्स सेक्टर की भी कंपनी है, होटल सेक्टर में भी यहाँ पर इसने इन्वेस्ट किया हुआ है टॉप टेन सेक्टर में। और देखिए किसी भी स्मॉल कैप फंड में एक ये अच्छी बात होती है कि किसी एक पर्टिकुलर कंपनी में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करके अगर एक स्मॉल कैप फंड नहीं चलता है तो वो काफ़ी पॉजिटिव बात हो जाती है, क्योंकि इससे होता क्या है कि वो फंड जो है वो बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं ले रहा होता है, जो रिस्क होता है उसका वो काफ़ी लिमिटेड रह जाता है अगर वो किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर में या कंपनी में इन्वेस्ट नहीं कर रहा है, तो काफ़ी लिमिटेड रिस्क लेकर ये यहाँ पर चलने की कोशिश नज़र आ रही है। वहीं कंपनीज पे के बाद अगर हम दोस्तों रिटर्न्स पे यहाँ पर बात करते हैं तो रिटर्न्स इसने लगातार अच्छी रिटर्न्स दी है। चाहे आप सिंस इंसेप्शन देखते हैं तो इसने थर्टी परसेंट की रिटर्न दिया है, यानी कि अगर आपने दस हज़ार रुपये इस फंड की इंसेप्शन में लगाए होते तो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड वो रुपीज़ आपके यहाँ पर हो गए होते। तीन साल में फोर्टी टू परसेंट की रिटर्न दी है, तो तीन साल में भी बहुत अच्छी रिटर्न्स इस फंड ने दी है। दस हज़ार रुपये आपके लगाए हुए इस फंड ने ट्वेंटी एट थाउजेंड के आसपास बना दिए हैं। दो साल में भी काफ़ी अच्छी रिटर्न्स है फोर्टी थ्री परसेंट की, और एक साल में जब अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा अच्छी रिटर्न्स नहीं आ रही है, ऐसी मार्केट कंडीशन में भी ये फंड 16% के आसपास की रिटर्न्स यहाँ पर देते हुए नजर आ रहा है। वहीं अगर हम यहाँ पर बात करें एसआईपी इन्वेस्टमेंट में तो वहां पर भी यही चीज देखने को मिल रही है कि चाहे एक साल देखें, चाहे दो साल या तीन साल, हर पीरियड में एक अच्छी कंसिस्टेंट रिटर्न्स ये फंड देते हुए नजर आ रहा है। तीन साल में 41% की रिटर्न है, दो साल में 27% की और एक साल में अगर आप देखते हैं तो 16% की रिटर्न इस फंड ने यहाँ पर बनाकर दी है। तो रिटर्न्स यहाँ पर अच्छी दिख रही हैं, चाहे आप एक साल, दो साल या तीन साल की देखें। और ये चीज़ हमने देखी है कि कैनरा रोबेको के जितने भी mutual funds हैं वहां पर एक कंसिस्टेंट रिटर्न्स आपको देखने को मिलती है और ऐसा ही कुछ इस फंड में भी यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों किसी भी फंड में अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो ये चीज़ भी देखनी ज़रूरी हो जाती है कि क्या वो फंड अपने बेंचमार्क इंडेक्स को रेगुलर बेसिस पे बीट कर पा रहा है। तो अगर आप इस फंड की रिटर्न्स को इसके बेंचमार्क इंडेक्स से यहाँ पर कंपेयर करते हैं तो आपको देखने को मिलेगा कि काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली ये फंड अपने बेंचमार्क इंडेक्स को एक, दो और तीन साल में बीट कर पाए। जैसे कि हमने बात की थी कि एक साल में रिटर्न्स मार्केट में बहुत अच्छी नहीं आई है, एक साल में बेंचमार्क इंडेक्स ने सिर्फ 5% के रिटर्न दिए और इस फंड ने 16% के आसपास के रिटर्न्स दिए हैं। वहीं दो साल में 43% के रिटर्न इस फंड ने दिए और इसके बेंचमार्क इंडेक्स ने सिर्फ 31% की, और तीन साल में देखते हैं तो 29% की रिटर्न्स के अगेंस्ट इस फंड ने 42% की रिटर्न्स दी है। तो एक कंसिस्टेंटली अच्छी रिटर्न्स देने वाला फंड ये अभी है और एक साल में स्पेसिफिकली बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस है क्योंकि एक साल में रिटर्न्स मार्केट ने बहुत अच्छी जनरेट नहीं की है। ओवरऑल एक रिस्क थोड़ा सा अगर हम बाकी फंड से कंपेयर करते हैं, एक्सिस से और अगर आप S B I small cap से, तो उसकी जो इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी है वो लगभग वैसी ही यहाँ पर नजर आती है, लेकिन रिटर्न्स यहाँ पर थोड़ी अच्छी नजर आ रही है। तो रिटर्न्स के मामले में काफी अच्छा है और रिस्क भी एक कंसिस्टेंटली थोड़ा सा अपना मेंटेन करके ये फंड चल रहा है। तो ये दो चीजें इसकी अच्छी लगती हैं। उसके साथ साथ जो फंड मैनेजर हैं वो भी इसके एक स्टेबल फंड मैनेजर हैं, एक्सपीरियंस फंड मैनेजर हैं, जहां पर इन्होंने blue Canara Robeco blue chip भी पांच सालों में one of the best performing blue chip funds में से एक है। तो वो एक दो चार चीजें इस फंड के साथ हैं जो लगातार यहाँ पर अच्छी होती हुई नजर आ रही हैं। लेकिन आपको एक चीज यहाँ पर याद रखनी है कि स्मॉल कैप फंड है तो रिस्क ज्यादा होता है, वॉलेटिलिटी भी ज्यादा होती है और जरूरी नहीं है जिस फंड ने पास्ट में परफॉर्म किया है वही फंड आगे भी परफॉर्म करे। तो ये एक रिस्क भी आपको फंड के साथ समझकर चलने की जरूरत है। तो उम्मीद करता हूं इस वीडियो से आपकी हेल्प होगी। मेरी तरफ से बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।